2 मिनट मसाज करने के बाद चेहरा ऐसे चमकेगा जैसे शीशा होता है। इतने खूबसूरत, इतने प्यारे रिजल्ट हैं। आज का फेस पैक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि ये हमारे चेहरे के ऊपर ग्लो लाने के साथ साथ हमारे चेहरे को बूढ़ा होने से बचाएगा, यानी कि हमारे चेहरे के ऊपर एंटी एजिंग का काम करेगा, जिससे हमारे चेहरे के ऊपर रिंकल्स, फाइन लाइन, झाइयाँ, झुर्रियाँ देरी से आएंगी। और इसके साथ साथ इसका एक ये भी बेनिफिट है, चेहरे के ऊपर अगर दाग धब्बे हैं या स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई है, एक्सट्रीम ड्राई है, कटी फटी सी हो गई है सर्दी की वजह से, तो ये उसको भी हील करेगा और आपकी स्किन के ऊपर एक बहुत प्यारा सा ग्लो लेकर आएगा। आपकी स्किन के ऊपर एक अलग सा चार्म दिखाई देगा। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। फेस पैक बनाने से पहले अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। मैं अपने फेस को साफ़ करने के लिए कच्चे दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप भी कच्चा दूध ही लीजिए, और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप किसी भी अपने फेवरेट फेस वॉश से अपने फेस को वॉश करके उसके बाद ही फेस पैक का इस्तेमाल करें। बस इस बात का ध्यान रखना है आपने कि फेस पैक लगाने से पहले फेस को साफ़ ज़रूर करना है, ताकि आपकी स्किन के अंदर जो पोर्स हैं वो खुल जाएं। अगर हम अपने बंद पोर्स के ऊपर अपना फेस पैक लगाएंगे तो हमारी स्किन को नुकसान होगा। इसीलिए फेस पैक को लगाने से पहले फेस का साफ़ होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो एक्ने मुहासे हो सकते हैं, चेहरे के ऊपर ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स हो सकते हैं। ठीक है जी, देखिए फेस साफ़ हो चुका है। अब हम अपना फेस पैक बना लेते हैं। फेस पैक बनाने के लिए हमें चाहिए आधा चम्मच के करीब coffee पाउडर। आप इसकी मात्रा को बढ़ा भी सकते हो, मैं आधा चम्मच के करीब ले रही हूँ coffee पाउडर। ठीक है जी, अब हमने इसमें ऐड करना है आधा ही चम्मच हनी, यानी कि शहद का। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कैप्सूल vitamin e oil का। अगर आपके पास vitamin e oil नहीं है तो अगर आपके पास बादाम का तेल है तो आप वो ऐड कर सकते हो, एक कैप्सूल vitamin e oil का। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच नारियल का तेल। नारियल का तेल डालना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। अगर आप नारियल का तेल नहीं लेना चाहते या आपको सूट नहीं करता तो आप बादाम का तेल ले लीजिए, जैतून का तेल ले लीजिए। ये दोनों भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। फ्रेंड्स, मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। ये एकदम बन तो गया है, लेकिन इसको अगर हम अपने फेस के ऊपर लगाएंगे तो ये हमारे फेस के ऊपर अच्छे तरीके से लगेगा नहीं, यानी कि इसको लगाते स्किन को रगड़ लगेगी। इसीलिए मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा दूध, आधा चम्मच के करीब मैं इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और इसको अपने फेस के ऊपर लगा लेना है। इसको लगाने के बाद आपके चेहरे के ऊपर इंस्टेंट ग्लो आएगा, क्योंकि जो coffee है वो हमारे चेहरे के ब्लड फ्लो को इंस्टेंट बढ़ा देती है, जिससे हमारी स्किन ग्लो करने लगती है। कई लोगों का ये मानना है कि coffee नुकसानदायक है। नहीं फ्रेंड्स, बिल्कुल भी नुकसान नहीं करती coffee, बस उन लोगों के लिए नुकसानदायक है जिनको ये सूट नहीं करती, वरना coffee तो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी है। इस फेस पैक को आप हफ्ते में 3 बार लगा सकते हो, ज़्यादा नहीं लगाना, ठीक है जी। फ्रेंड्स, इस फेस पैक को जब आप मिक्स करोगे तो आपको थोड़ा टाइम लग जाएगा, क्योंकि coffee में थोड़ा दरदरापन रह जाता है। मैंने भी ज़्यादा मिक्स नहीं की, मेरी coffee में भी थोड़ा दरदरापन है। आप इसको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना ताकि ये दरदरापन ख़त्म हो जाए। अगर आप coffee को ऐसे ही लगाओगे थोड़ी दरदरी, तो आपने इसको हफ्ते में सिर्फ एक ही बार लगाना है, क्योंकि इसको जब हम लगाएंगे उसके बाद 10 मिनट के बाद इसको थोड़ा सा रब करेंगे, जिससे ये स्क्रब का काम करेगी और हमारी स्किन बहुत ही खूबसूरत बना देगी। आप चाहो तो इसको पहले स्क्रब कर सकते हो, यानी कि लगाते लगाते मसाज कर सकते हो, या इसको थोड़ा ड्राई होने के बाद मसाज कर सकते हो। ये आपकी अपनी चॉइस है। देखिए जैसे मैं अभी लगा भी रही हूँ और मसाज भी दे रही हूँ, आप ऐसे भी कर सकते हो। फ्रेंड्स, हमने इसमें नारियल का तेल इस्तेमाल किया है, vitamin e oil इस्तेमाल किया है, जो हमारे चेहरे को ड्राई होने से बचाएगा, हमारी स्किन को प्लम्पी बनाए रखने में हमारी हेल्प करेगा और हमारी स्किन को बूढ़ा होने से बचाएगा। चेहरे के ऊपर अगर दाग धब्बे हैं तो ये उसको लाइट करके स्किन को ब्राइट बनाएगा। और जो हमने इसमें हनी का इस्तेमाल किया है, हनी भी हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज़ करेगा, यानी कि हमारे चेहरे के ऊपर नमी को लॉक करेगा, जिससे हमारी स्किन जल्दी से बूढ़ी नहीं होगी। फ्रेंड्स, आपने इस बात को पूरे ध्यान से समझना है। अगर आप इसका इस्तेमाल फेस पैक की तरह करोगे, यानी कि आपने लगाया, 10 मिनट छोड़ा, उसके बाद वॉश कर लिया, तो आप इसको हफ्ते में 3 बार लगा सकते हो। लेकिन अगर आप इससे अपने फेस के ऊपर मसाज कर रहे हो तो आपने इसको हफ्ते में सिर्फ एक ही बार करना है। आपको एक ही बारी में बहुत अच्छे, बहुत ही प्यारे रिजल्ट दिखाई देंगे।
पहले मैं मसाज कर लेती हूँ, उसके बाद मैं 10 मिनट इसको छोड़ दूँगी। फ्रेंड्स, इस फेस पैक को सभी लगा सकते हैं, बस वो लोग मत लगाएं जिसको इसमें डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, ठीक है जी। नहीं तो आपकी स्किन के ऊपर रेडनेस आ सकती है, ईचिंग हो सकती है, दाने निकल सकते हैं। इस बात की जानकारी आपको पूरी होनी चाहिए कि इसमें डाले गए सभी इंग्रेडिएंट आपकी स्किन को सूट करते हों। अगर आप इन इंग्रेडिएंट को परचेज़ करना चाहते हो तो मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाकर इनको परचेज़ कर सकते हो। फ्रेंड, मसाज सिर्फ 2 मिनट ही करनी है क्योंकि स्क्रब ज़्यादा नहीं किया जाता, ठीक है जी। देखिए, मुझे भी मसाज करते हुए 2 मिनट हो गए हैं। अब मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूंगी। अब मैं आपको मिलती हूँ 10 मिनट के बाद। देखिए, 10 मिनट हो गए हैं, मैं आपको अपना फेस साफ करके दिखाती हूँ। यूज़ ज़रूर कीजिए, आपको इसके इतने अमेजिंग बेनिफिट मिलेंगे, बस आप देखते रह जाओगे। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। रिज़ल्ट बहुत ही प्यारा, बहुत ही अमेजिंग आता है फ्रेंड्स। अब कई लोग यहाँ पर लिखना शुरू कर देंगे कि आपकी स्किन तो पहले से ही ग्लो करती है, तो मैं उन लोगों को ये बात बोलूँगी कि वो खुद पे ट्राई करके देखें, तभी उनको समझ आएगा, तभी उनको यकीन भी होगा। और दूसरा ये बोलते हैं कि आप गोरे हो इसलिए चमक दिखाई देती है, ऐसा कुछ नहीं होता। एक तो सबसे पहली बात है कि फेस पैक लगाने से हमारी स्किन की क्वालिटी अच्छी होती है। फेस पैक हमारी स्किन को गोरा नहीं करते, हमारी स्किन को खूबसूरत बनाते हैं, स्किन की क्वालिटी को अच्छा करते हैं, हमें गोरा नहीं करते। प्लीज़ इस बात की जानकारी आप पूरी रखें। अब टाइम है अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी बनाई क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। कितनी प्यारी चमक आ रही है फेस के ऊपर, कितना प्यारा ग्लो आ रहा है। तो आप भी इस फेस पैक को बनाएं, इसके बेनिफिट्स उठाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।